संवेदनाएं मर चुकी हैं, बस सांस बाकी है। मुर्दों के शहर में एक रोटी की आस बाकी है। कन्धा देने को नहीं मिलते यहाँ चार लोग, कहने को तो जिंदादिली की बात काफी है। कोरोना वायरस के चलते देशभर में जारी लॉकडाउन के कारण प्रवासी मजदूरों की हालत दिन दुगनी और रात चौगनी बद से बत्तर होती जा रही है। अब तक करीब छह सौ सड़सठ से ज्यादा प्रवासी मजदूर या तो भूख से या फिर हजारों किलोमीटर पैदल चलकर अपनी जान गंवा चुके हैं। इनमें से कई मजदूर ऐसे भी थे जिन्होंने सड़क हादसे में अपनी जान गंवाई और यह सिलसिला अभी भी लगातार जारी है। इसी कड़ी में बिहार के मुज़फ़्फ़रपुर रेलवे स्टेशन से भी एक ऐसा दर्दनाक मामला सामने आया जिसमें भूख और गर्मी से बेहाल एक महिला ने स्टेशन पर ही दम तोड़ दिया और इस दौरान ढाई साल का मासूम बच्चा अपनी मां को चादरनुमा कफन हटाकर जगाने की नाकाम कोशिशें करता रह गया, लेकिन उसे नहीं मालूम कि मां उसे डांटने के लिए कभी नहीं उठने वाली। बताया जा रहा है कि ये महिला श्रमिक ट्रेन के जरिए मुजफ्फरपुर पहुंची थी। इस महिला ने शनिवार को गुजरात से ट्रेन ली थी और सोमवार को मुजफ्फरपुर में ट्रेन से उतरने के थोड़ी देर बाद ही उसकी मौत हो गई, जिसके बाद महिला के शव को स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर ही लिटा दिया गया। वहीं महिला के परिजनों के मुताबिक ट्रेन में खाने पीने को कुछ न मिलने की वजह से तबीयत बिगड़ गई और ट्रेन से उतरने के बाद भी महिला को किसी ने एक निवाला तक खाने को नहीं दिया और आखिरकार भूख से बेहाल महिला की जान चली गई। जानकारी के मुताबिक अब तक श्रमिक स्पेशल ट्रेन में भूख, प्यास, गर्मी से बेहाल होकर कई प्रवासी मजदूर घर पहुंचने के बदले परलोक सिधार रहे हैं और इनकी सुध लेने वाला न कोई है और न कोई था। Special desk, Janmat news.